Hello friends, welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों, कल यूपीएससी ने एक टाइम टेबल डिस्कस किया, मैंने आपको उसका वीडियो भी दिया है, ठीक है। यहाँ पर आपको उसका वीडियो मिल जाएगा, अगर आपने अभी तक जो अपडेट यूपीएससी ने दिए हैं आपने नहीं देखे हैं तो वो देख लो। और यूपीएससी ने कल एक ब्लास्ट कर दिया कि पेपर जो है 300 मार्क्स का होगा। अब 300 मार्क्स के पेपर में अब हमें ये नहीं समझ आ रहा कि क्वेश्चन क्या 100 रहेंगे, 120 रहेंगे या 150 रहेंगे, ठीक है। अगर 100 रहेंगे तो 3 नंबर का एक क्वेश्चन हो गया, 120 के रहेंगे तो 2.5 का हो गया, 150 का रहेगा तो 2 मार्क्स का हो गया, 1/3 नेगेटिव मार्किंग है। ऑलराइट, नंबर ऑफ क्वेश्चंस उन्होंने नहीं बताया, सस्पेंस में छोड़ दिया। अब अपने को पता नहीं कि नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हैं। अगर नंबर ऑफ क्वेश्चंस 150 जाते हैं, जो जा सकते हैं, प्रोबेबिलिटी इन तीनों में इक्वल है, ठीक है। अगर नंबर ऑफ क्वेश्चंस 150 जाते हैं तो आपके जो कंपोनेंट्स हैं, जैसे industrial relations and labour law, जैसे गैप, जैसे current affairs and developmental issues, इन सब में जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं, जो, अ, शेयर ऑफ क्वेश्चंस रहेगा पेपर में वो बढ़ेगा। इसीलिए अब current affairs और developmental issues बहुत इंपॉर्टेंट हो गए हैं। 2017 का पेपर देख के बच्चे कह रहे थे कि करंट अफेयर में से ज्यादा सवाल नहीं पूछे तो चल जाएगा ऐसे ही। अब current affair and developmental issue में से सवाल आएंगे। इस बार कम से कम अगर 150 क्वेश्चन आते हैं तो 15 से 20 क्वेश्चन करंट अफेयर और developmental issues में से होंगे, ठीक है। तो अब MCQs मैंने आपको current affairs और developmental issues पे भी कराने शुरू कर देने हैं। मेरा टारगेट ये है कि पेपर से पहले पहले मैंने आपको 100 वीडियोस देनी है इसकी current affairs and developmental issues की, ऑफ 10 क्वेश्चंस ईच, ठीक है। 10 क्वेश्चंस ईच की 100 वीडियोस देनी है, यानी कि मैं आपको मेरा टारगेट जो है वो 1000 क्वेश्चंस जो है, 1000 MCQs आपको डिटेल में डिस्कस करवाऊंगा। ये मेरा टारगेट है 9 मई से पहले पहले, यानी कि मेनली बात करूं तो 8 या 7 मई तक मैं, अ, आपको ये 100 वीडियोस प्रोवाइड करा दूंगा। ऑलराइट, और MCQs डिस्कस करने शुरू करने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात, आप ये मत सोचिए कि ये क्वेश्चन, ये सर क्या क्वेश्चन है, ये नहीं आता, ये यूपीएससी में नहीं आता, ये epfo में नहीं आता, ये यूपीएससी का स्टैंडर्ड नहीं है, ये एसएससी में आएगा, ये इसमें, वो मेरे को ध्यान रखने दो। मैं तुमसे ज्यादा जानता हूं यूपीएससी को, ये मैं गारंटी देता हूं, ठीक है। तुमसे ज्यादा समय से उसके साथ मैं घूम रहा हूं, काफी टाइम तक उसके साथ मैं लगा भी रहा, खुद भी मैंने बहुत पेपर दिए यूपीएससी के। तो आप उन चीजों में मत पड़ना, आप सिर्फ क्वेश्चन यहां पर कवर करना, ठीक है। चलो पहला क्वेश्चन देखते हैं हम। पहला क्वेश्चन, और ये जो आज हम current affairs कर रहे हैं ये हम जनवरी के मंथ से स्टार्ट कर रहे हैं। पहले हम जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, इन 4 महीने के current affairs में से क्वेश्चंस करेंगे, उसके बाद फिर बैकवर्ड चलेंगे। तो ये जनवरी के महीने में से है। आरपी तिवारी कमेटी जो न्यूज में थी रिसेंटली, जनवरी में भी ये न्यूज में रही, तो ये किसने कॉन्स्टिट्यूट की है? Was constituted by option A Reserve Bank of India, option B Ministry of Tribal Affairs, option C University Grants Commission that is your UGC, and option D is Ministry of Environment Forest and Climate Change. Factual question है भाई, किसी ने भी अगर पिछले तीन चार साल के यूपीएससी के पेपर देखे हैं, वेरियस एग्जाम्स, सिर्फ epfo की बात नहीं कर रहा, सीडीएस, सीएपीएफ, यूपीएससी, आईएएस, हर एग्जाम में जो फैक्चुअल क्वेश्चंस हैं उनका नंबर जो है काफी ज्यादा इंक्रीज हुआ है, ठीक है। तो मैं आपको मिक्स क्वेश्चंस कराऊंगा, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस भी कराऊंगा, एनालिटिकल क्वेश्चंस भी कराऊंगा और फैक्चुअल क्वेश्चंस भी कराऊंगा। ओके, चलिए, तो आंसर यहां पर क्या होगा आपका? यहां पर आंसर है आपका ऑप्शन सी, यूजीसी आंसर है इसका, option C is the correct answer, RP Tiwari committee. तो आरपी तिवारी कमेटी के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। तो यूजीसी ने ये कि सेवन मेंबर कमेटी बनाई है, ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है। अगर स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आता है कि which of the following statement is true about RP Tiwari committee, एक स्टेटमेंट दे देंगे it is a seven member committee, तो ये भी आपको पता होना चाहिए, हेडेड बाय आरपी तिवारी, ठीक है। उसके बाद इस कमेटी को मेनली काम क्या दिया गया है, यूजीसी ने क्यों इसको बनाया है, इसको बॉडी को इसीलिए बनाया गया है कि ये एक इशू को कंसीडर करे of holding the common entrance test at UG level, ठीक है। ट्वेल्थ के बाद बच्चे कॉलेज में जाते हैं, तो ट्वेल्थ के बाद डिफरेंट कॉलेजेस के डिफरेंट एग्जाम्स होते हैं। तो अभी आपकी एक नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आई थी, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ने क्या कहा कि ये जो इतने सारे एंट्रेंस टेस्ट्स होते हैं इसकी वजह से बच्चे बहुत तंग होते हैं, स्पेशली इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के बच्चे, क्योंकि उनको कोचिंग वगैरह लेनी पड़ती है, अलग-अलग एग्जाम्स देने पड़ते हैं, तो उससे अच्छा एक कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होना चाहिए। तो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन ने ये आरपी तिवारी के अंडर एक सेवन मेंबर कमेटी बना दी और इस कमेटी को बोला कि तुम देखो कि क्या कॉमन एंट्रेंस टेस्ट कराए जाते हैं, कराए जा सकते हैं यूजी लेवल पर अगले साल से सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में, ठीक है, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में। तो आरपी तिवारी कमेटी ने सिर्फ सेंट्रल यूनिवर्सिटीज का देखना है, अभी स्टेट यूनिवर्सिटीज का नहीं देखना, ठीक है जी। अगर ये कमेटी अब कह देती है कि हाँ अगले साल से आप कराओ कॉमन एंट्रेंस टेस्ट, तो फिर उसके ऊपर जो है यूजीसी गाइडलाइंस लेकर के आएगी। और ओवरऑल अगर ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का जो सजेशन है कि एक कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होना चाहिए, अगर ये इंप्लीमेंट हो जाता है, इसका एक और रिजल्ट होगा, इसके लिए फिर एक नेशनल टेस्टिंग एजेंसी बनानी पड़ेगी जो पेपर कंडक्ट कराएगी, ठीक है। पेपर कंडक्ट कराने के लिए भी तो एक बॉडी चाहिए ना, जैसे epfo का पेपर आपका कौन कंडक्ट करा रहा है, यूपीएससी, ठीक है। वैसे ही एक जो ये सेंट्रल लेवल का एग्जाम होगा, जो ये कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होगा, ये भी तो एक बॉडी कंडक्ट कराएगी, उसका नाम होगा नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। जैसे एसएससी हो गया, जैसे यूपीएससी हो गया, स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन हो गए, तो वैसे ही आपका ये नेशनल टेस्टिंग एजेंसी हो जाएगा। Now this agency will be tasked to conduct a common aptitude test as well as specialized common exams for different disciplines at least twice a year. ये भी बोल दिया कि at least twice a year आप एग्जाम कराएंगे बैचलर डिग्रीज में सेंट्रल यूनिवर्सिटी के एडमिशन के लिए। ऑलराइट, तो ये नेशनल टेस्टिंग एजेंसी वाला भी आपने जो है ध्यान में रखना है। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी भी हम बड़े अच्छे से कवर करेंगे, social security वाले MCQs में भी कवर करेंगे, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, India's first lithium refinery will be set up in, India की पहली लिथियम रिफाइनरी कौन सी स्टेट में सेट की जाएगी? ये रहे चार options, Assam, Gujarat, Chhattisgarh, Tamil Nadu. Again very factual question, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। पहली लिथियम रिफाइनरी कौन सी स्टेट में होगी? ऑप्शन यहां पर आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, गुजरात में आपकी इंडिया की पहली लिथियम रिफाइनरी जो है वो सेट की जाएगी। ऑलराइट, तो ये पहली लिथियम रिफाइनरी होगी, इसीलिए इंपॉर्टेंट है और इसीलिए इसके ऊपर क्वेश्चन पूछे जाने के चांसेस भी हैं। लिथियम ओर को प्रोसेस करेंगे to produce battery grade material. अब देखो बातें हो रही हैं कि हमें इलेक्ट्रिक व्हीकल्स लेके आनी है, इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशंस लेके आने हैं, पेट्रोल और डीजल की यूजेज कम करनी है, लेकिन ये जो सारा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स और ये सब जो चीज़ों में बैटरीज होती यूज होती हैं वो कहाँ से बनती हैं? वो बनती हैं लिथियम से। अब प्रॉब्लम ये है हिंदुस्तान के पास अपना लिथियम तो है नहीं, लिथियम एक रेयर एलिमेंट है जो इंडिया में मिलता ही नहीं है, और मेनली ये लिथियम कहाँ मिलता है? ऑस्ट्रेलिया और चाइना जैसी कंट्रीज में, तो हमें इंपोर्ट करना पड़ता है, तो उस हिसाब से तो अपना इंपोर्ट बिल बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा, ठीक है। तो अल्टीमेटली इंडिया अब ट्राई क्या कर रहा है कि चलो लाना तो पड़ेगा बाहर से, क्योंकि अब अपने पास है ही नहीं तो लाना तो पड़ेगा, लेकिन प्रोसेसिंग हम यहां पर कर सकें और प्रोसेस्ड लिथियम को फिर इंडिया एक्सपोर्ट भी कर पाएगा। Are you understanding it? तो Gujarat is the correct answer. चलिए थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। Which Indian missile recently got approval from the Union Cabinet for export sales to friendly foreign countries on December 2020? दिसंबर 2020 में यूनियन कैबिनेट ने एक डिसीजन लिया कि हम एक टाइप ऑफ मिसाइल जिसका नाम है एक्स वाई जेड, जो इन चार ऑप्शंस में से है, इसको हम एक्सपोर्ट कर देंगे फ्रेंडली कंट्रीज को, ठीक है। तो वो कौन सा मिसाइल है? हेलिना, नाग, अमोगा या Akash? Once again factual question, अभी एनालिटिकल क्वेश्चन भी आएंगे, चिंता मत करो, बीच बीच में मिक्स चलेगा सारा काम, ठीक है। ऑप्शन डी रहेगा आकाश। आकाश मिसाइल जो है कैबिनेट ने डिसाइड किया है कि एक्सपोर्ट किया जा सकता है फ्रेंडली कंट्रीज को। Alright, so this decision was taken by the cabinet which was chaired by Prime Minister Narendra Modi. और इस डिसीजन uh, के बाद एक हाई पावर्ड कमिटी जो है वो भी कॉन्स्टिट्यूट की गई है। अब इस हाई पावर कमिटी में कौन होगा? Defence minister, minister affairs, defence minister, यहां पर ये external affairs minister and the national security adviser. तो ये तीन लोग हो गए इस कमेटी में। और इस हाई पावर्ड कमेटी का काम क्या होगा? To provide fast approvals for export of such platforms. Okay, तो तीन लोग, ये भी याद रखना है, इसमें भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इस हाई पावर्ड कमेटी में जो डिसाइड करेगी कि जो फास्ट प्रोसेस अप्रूवल्स करेगी for exporting the missile is what, कौन कौन मेंबर है? तो डिफेंस मिनिस्टर हो गया, एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हो गया और नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हो गया। इसके पीछे इंडिया का एक रीजन क्या है, क्योंकि India is planning to become a five billion dollar economy by 2024, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इस तरह से डिफेंस एक्सपोर्ट्स भी अपने इंक्रीज करना चाहती है। एंड आकाश सरफेस मिसाइल के बारे में भी आपको पता होना चाहिए, it is a surface to air missile system. Alright, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Next question statement based question है और इसको आप इकोनॉमी के अंडर भी कर सकते हो, इकोनॉमी, अ, स्पेसिफिक current affairs में भी इसको आप डाल सकते हो। देखो जितने आपके स्टैटिक सब्जेक्ट्स हैं, अ, polity, economy, uh, social security, uh, alright, uh, ये सारे सब्जेक्ट्स में आपके करंट अपने आप रिलेट हो जाएंगे, ठीक है। तो ये इकोनॉमी में आप इसको पुट कर सकते हो। तो international organisation of securities commission IOSCO, ठीक है, IOSCO से रिलेटेड आपको बताना है कि स्टेटमेंट्स गिवन है आपको दो, इनमें से कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट कहता है कि ये एक इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो जी सेवन नेशंस के साथ क्लोजली काम करता है। दूसरा कहता है it brings the world securities regulators, world securities regulators जैसे आपके यहाँ पर इंडिया में सेबी हो गया, ठीक है, एक, अ, सिक्योरिटी रेगुलेटर है सेबी, तो it brings the world security regulators together and act as the global standard setter for the securities sector, जो भी ट्रेडिंग वगैरह होती है। ओके, तो स्टेटमेंट कौन सा सही है? पहला सही है, दूसरा सही है, दोनों सही है, या none of the above is correct? क्या आंसर होगा इस केस में? ओके, तो आंसर यहां पर होगा आपका ऑप्शन बी, टू ओनली, ठीक है। पहला स्टेटमेंट गलत है। पहला स्टेटमेंट क्यों गलत है? It is a intergovernmental organisation, बिल्कुल सही, इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है दैट वर्क्स क्लोजली विद, अब क्लोजली विद यहां पर ये जी सेवन नेशंस नहीं आएगा, जी सेवन नेशंस की जगह यहां पर आएगा G twenty nations and your financial stability board, ठीक है। इसी वजह से ये गलत हो गया क्योंकि जी सेवन नेशंस यहां पर नहीं आना था, ठीक है। अगर जी सेवन की जगह जी ट्वेंटी लिखा होता तो ये स्टेटमेंट सही हो जाता और आंसर बोथ हो जाता, ठीक है। एक बार डिटेल में आंसर देख लेते हैं। सबसे पहले ये न्यूज में क्यों था? क्योंकि आपका जो international financial service centre authority है जो गिफ्ट सिटी गुजरात में है, ठीक है, गिफ्ट सिटी गुजरात में है ना ये बना हुआ आपका security regulator for the GIFT City, international financial service centre authority, ये रिसेंटली मेंबर बना है आपके international organisation of securities commission का, इसीलिए ये न्यूज में था। अब international organisation for security commission की बात करें तो brings together the world's security regulators which covers around 95% of the world security market. Okay, इसका हेडक्वार्टर इंपॉर्टेंट है, पता होना चाहिए, मैड्रिड स्पेन में है। सीधा सीधा सवाल बन सकता है फैक्चुअल क्वेश्चन की international organisation of security commission का हेडक्वार्टर कहां पर है, तो आप कह दोगे कि मैड्रिड स्पेन में है, ठीक है जी। क्लोजली किसके साथ काम करता है मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, G twenty and financial stability board के साथ for setting up the standards and strengthening the security market. तो ये फैक्ट्स सारे के सारे आपने एज इट इज याद कर लेने हैं। चलिए fifth question, which state launched its own crop relief scheme Kisan Fasal Rahat Yojana? कौन सी स्टेट ने ये स्कीम लॉन्च की, किसान फसल राहत योजना, replacing central government's crop insurance scheme Pradhanmantri Fasal Bima Yojana. तो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना को रिप्लेस करके इस पर्टिकुलर स्टेट ने अपनी खुद की किसान फसल राहत योजना जो है निकाली है। तो कौन सी स्टेट है ये? ऑप्शन ए मध्य प्रदेश, राजस्थान, पंजाब और झारखंड। फैक्चुअल क्वेश्चन है, अगर current affairs रेगुलरली पढ़ रहे हैं तो ही इसको आंसर कर सकते हैं, नहीं तो दिक्कत अपने को हो सकती है।
चलिए आंसर देखें इसमें क्या होगा। आंसर होगा आपका option D Jharkhand. Jharkhand will be the right answer. Jharkhand जो है ये करेक्ट आंसर रहेगा आपका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। स्टेटमेंट्स कंसीडर करिए आप, आपके पास तीन स्टेटमेंट्स हैं, आपको बताना है कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि एंटीबायोटिक्स जो होते हैं ये एक central drug standard and control organisation जो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के अंडर काम करती है उसके परव्यू में आते हैं, उसके अंडर आते हैं। दूसरा कहता है कि drugs and cosmetics act 1940 makes it mandatory for the that antibiotics are sold only under prescription, कि एंटीबायोटिक सिर्फ प्रिस्क्रिप्शन, अगर आपके पास डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन है जिसमें एंटीबायोटिक कोई पर्टिकुलर लिखा हुआ है तभी आपको केमिस्ट एंटीबायोटिक सेल कर सकता है। ये ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट में लिखा है, ये स्टेटमेंट टू कहता है। स्टेटमेंट थ्री कहता है poultry feeds containing antibiotics come under the purview of CDSCO। तो जो पोल्ट्री फीड होता है, जो मुर्गियों का जो चारा होता है, उसमें भी जो एंटीबायो उसके चारे में जो एंटीबायोटिक्स यूज किए जाते हैं वो भी सीडीएससीओ के अंडर आता है। स्टेटमेंट आपको बताना है कौन सा करेक्ट है। अब ये डेवलपमेंटल इशू में आ जाएगा। अब बहुत से लोग कहेंगे सर इतना कहां करा रहे हो, डेवलपमेंटल इशू आ गया बेटा, ठीक है, डेवलपमेंटल इशू आ गया। अभी जब एक्सप्लेनेशन देखेंगे तो पता भी चलेगा कि कैसे डेवलपमेंटल इशू हो गया। तो इसमें देखो पहला स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है जी, जिसमें पहला नहीं है उसको एलिमिनेट कर दिया। दूसरा स्टेटमेंट भी करेक्ट है तो दूसरा नहीं है वो एलिमिनेट कर दिया। तीसरा स्टेटमेंट, तीसरा स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है तो डी भी हट गया, ऑप्शन ए जो है वो बचता है, option A is the correct answer, answer होगा ए, ठीक है। तो एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। तो एंटीबायोटिक्स सीडीएससीओ के अंडर आते हैं और CDSCO ministry of health and family welfare के अंडर है। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद कर लेना है। उसके बाद जो आपका ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट है 1940, उसमें ड्रग्स को डिफरेंट डिफरेंट शेड्यूल्स में प्लेस किया गया है, different different type of drugs को। तो जो आपके एंटीबायोटिक्स होते हैं ना वो शेड्यूल एच में आते हैं, और शेड्यूल एच में ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट के शेड्यूल एच में जो ड्रग आता है उसमें उसके लिए मैंडेटरी बनाया गया है कि वो ड्रग्स सिर्फ प्रिस्क्रिप्शन पे ही बेचे जा सकते हैं, नहीं तो उनको सेल नहीं किया जा सकता, ये लिखा हुआ है उसमें, ठीक है जी। लेकिन अगर एंटीबायोटिक्स फीड में इस्तेमाल हो रहे हैं, जो चारा है, जो पोल्ट्री चारा है उसमें इस्तेमाल हो रहे हैं, तो वो सीडीएससीओ के परव्यू में नहीं आता या किसी भी अथॉरिटी के परव्यू में नहीं आता। अभी अभी डेवलपमेंटल इशू क्या है, हम अक्सर बात करते हैं एक चीज की, that is your antibiotic resistance. Human bodies जो है वो रेजिस्ट हो रही हैं एंटीबायोटिक के, जो बैक्ट-, जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, they have started resisting this antibiotic because of the uncontrolled use of antibiotics. अब पोल्ट्री फार्म्स में अगर फीड के अंदर एंटीबायोटिक्स को यूज किया जा रहा है, so those who are consuming non veg and chicken and poultry products, so automatically antibiotic is entering their body and ultimately उनकी बॉडी जो है एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट बन रही है। That is why it is a developmental issues issue.
Alright, getting my point? ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, इनको आपने अच्छे से याद करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, seventh question, which organisation release the report on trend and progress of banking in India 2019-20? Report on trend and progress of banking in India कौन रिलीज करता है, which highlights the performance of banking and the allied sectors? CRISIL, World Economic Forum, World Bank और the Reserve Bank of India. Report से रिलेटेड क्वेश्चन हमने बीच-बीच में करने हैं, सारी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स। टारगेट ये है, अगर 1000 क्वेश्चन हमने कवर करने हैं तो 1000 में से 50 से 100 क्वेश्चन हमने रिपोर्ट वाले करने ही करने हैं, क्योंकि रिपोर्ट का एक आधा क्वेश्चन आ, आ जाता है, ठीक है ना। इकोनॉमी वाले पार्ट में भी इसको आप घुसा सकते हो या करंट अफेयर वाले पार्ट में घुसा दो, कहीं पे भी रख लो। तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा आपका option D, Reserve Bank of India जो है ये रिपोर्ट पब्लिश करता है। ऑलराइट, और ये जो रिपोर्ट है ये हर साल रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को सबमिट करनी होती है सेंट्रल गवर्नमेंट को, and this obligation of bringing out this report by the Reserve Bank of India is under section 36(2 of Banking Regulation Act. तो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट में लिखा है कि हर साल रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को ये जो रिपोर्ट है वो सेंट्रल गवर्नमेंट को सबमिट करनी है। ओके, तो banking sector, cooperative banks, NBFC सब का स्टेटस जो है इस रिपोर्ट में डिस्क्राइब किया जाता है। चलिए next question, eighth question, What was the portal and mobile app launched by the External Affairs Ministry to act as an interface in connecting Indian diaspora across the globe? एक पोर्टल और मोबाइल ऐप अभी लॉन्च किया था जनवरी महीने में एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री ने, okay, to connect Indian diaspora. Now what is the name of that particular app? Passport India portal, Madad portal, Pravasi Rishta portal और दी एनआरआई पोर्टल। हाँ जी, क्या आंसर होगा इसका? ठीक है, फैक्चुअल क्वेश्चन है। आंसर होगा ऑप्शन सी, प्रवासी रिश्ता पोर्टल, प्रवासी रिश्ता पोर्टल। ऑलराइट, चलिए ninth question, joint rock bee honey is a tribal product of which state? किस स्टेट का प्रोडक्ट है? ठीक है, कई ट्राइबल प्रोडक्ट्स हैं जिनको जीआई टैग मिल जाता है, current affairs में आ जाते हैं, ठीक है, या ट्राइब्स इंडिया ने कुछ उससे रिलेटेड जो है एक्शन ले लिया, या गवर्नमेंट ने कोई पॉलिसी बना दी, या वो पर्टिकुलर, पर्टिकुलर ट्राइब किसी वजह से न्यूज में था, तो इंपॉर्टेंट हो जाता है अपने लिए। ठीक है जी, तो joint rock bee honey tribal product है किस स्टेट का? ऑप्शंस हैं ये Kerala, Karnataka, Assam and Tamil Nadu, and the answer here will be, आता है या नहीं आता वाला क्वेश्चन होता है ये, आंसर है ऑप्शन डी तमिलनाडु। ठीक है जी, न्यूज में किस लिए था? क्योंकि रिसेंटली ये जो आपका जॉइंट रॉक बी हनी था ये ट्राइब्स इंडिया ने अपनी कलेक्शन में ऐड किया था। Tribes India basically promote the tribal products, okay, and ये एक यूनिक वेरिएंट ऑफ हनी है, और जो मलयाली ट्राइब्स है तमिलनाडु के, they basically you know produce this joint rock bee honey. Okay, तो ट्राइब का नाम भी इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। ठीक है, ट्राइब का नाम भी इंपॉर्टेंट है, स्टेट का नाम भी इंपॉर्टेंट है, ट्राइब का नाम भी इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चन को स्टेटमेंट वाले फॉर्म में भी वो पूछ सकते थे, एक स्टेटमेंट में स्टेट का नाम लिख देते किसी कि भाई ये कर्नाटका से है फॉर एग्जाम्पल, या तमिलनाडु से है, और दूसरे में ट्राइब का नाम लिख देते किसी, तो आपको बता बताना होता कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है कौन सा गलत, तो वहां से भी उस तरह का क्वेश्चन भी इसमें फ्रेम हो सकता है। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखेंगे इस वीडियो का। स्टेटमेंट्स आपको कंसीडर करना है, ये तीन स्टेटमेंट्स हैं आपके पास। Arctic is warming far more quickly than Antarctic. Arctic जो रीजन है वो एंटार्क्टिक रीजन से ज्यादा जल्दी गर्म हो रहा है। डेवलपमेंटल इश्यूज में आ जाएगा यार ये, ठीक है, डेवलपमेंटल इश्यूज में आ जाएगा। तो Arctic is warming far more than Antarctic. The accelerated Arctic warming changes the temperature contrast between mid and high latitudes. जो आर्कटिक में वार्मिंग हो रही है वो पानी का जो टेम्परेचर जो कॉन्ट्रास्ट है मिड और हाई लैटिट्यूड्स में, ठीक है, हाई लैटिट्यूड्स और मिड लैटिट्यूड्स में जो टेम्परेचर का कॉन्ट्रास्ट है उसको चेंज कर रही है, ठीक है। Arctic warming can be beneficial for the whales, whales के लिए बेनिफिशियल हो सकती है। स्टेटमेंट आपको बताना है कौन सा करेक्ट है। पहले दो, first and third, second and third, one two and three, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट अगर आप देखो, पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। आर्कटिक का जो वार्मिंग रेट है वो कंपैरेटिवली ज्यादा है एज कंपेयर टू एंटार्क्टिक, तो वन नहीं है जिसमें उसको हटा देते हैं। Accelerated Arctic warming changes the, देखो अगर वार्मिंग हो रही है, ठंडे इलाके में वार्मिंग हो रही है, तो जाहिर सी बात है जो ऊपर ठंडा इलाका था अब वो गर्म हो रहा है। पहले नीचे वाला गर्म था तो कॉन्ट्रास्ट था दोनों में काफी ज्यादा, ठीक है, ऊपर ठंडा नीचे गर्म। अब जब ऊपर का भी गर्म हो रहा है तो अपने आप जो कॉन्ट्रास्ट है वो चेंज होगा ना, तो ऑप्शन टू बिल्कुल सही है, ऑप्शन टू बिल्कुल सही है, तो जिसमें ऑप्शन टू नहीं है उसको उड़ा दो। Arctic warming can be beneficial for the whales, whales के लिए बेनिफिशियल हो सकती है, दुनिया रो रही है लेकिन वेल्स के लिए बेनिफिशियल हो सकती है, ऐसा साइंटिस्ट कह रहे हैं। तो क्या ये स्टेटमेंट सही है? ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, तो आंसर यहां पर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, वन टू एंड थ्री, ठीक है। तो Arctic is warming far more quickly और टेम्परेचर कॉन्ट्रास्ट दोनों में जरूर आ रहा है। एंड जो आर्कटिक वार्मिंग है इसका एक और नेगेटिव इंपैक्ट क्या है कि it can disturb the marine food web because polar bears और सील्स का जो मोरल, uh, जो रेट ऑफ मॉर्टेलिटी है वो बढ़ जाएगा, और जिसकी वजह से जो इंडिजिनियस पीपल हैं आर्कटिक रीजन के उनकी लाइवलीहुड पे भी इंपैक्ट पड़ेगा। लेकिन साइंटिस्ट कहते हैं कि एक ब्राइट नोट है यहाँ पर, आर्कटिक अगर वार्म हो रहा है दैट इज वेल्स बेनिफिट करेंगे, क्योंकि जैसे आइस रिसीड करेगी, आइस शीट्स रिसीड करेंगी, बर्फ पिघलेगी, ठीक है, तो वेल्स का जो रीजन है वो एक्सपैंड हो जाएगा, वेल्स की जो रेंज है वो एक्सपैंड हो जाएगी। अभी तो जहां पर आइस शीट्स हैं whales can not go over there, okay, जहां पर आइस शीट्स हैं, कंप्लीट आइस है, जमा हुआ है बिल्कुल सब कुछ पानी, तो अगर ये मेल्ट होगा तो डेफिनेटली वेल्स का जो रीजन है वो एक्सपैंड हो जाएगा, उनका टेरिटरी एक्सपैंड हो जाएगा, इसीलिए कहा जाता है कि वेल्स के लिए बेनिफिशियल रहेगा। ओके, चलिए, so alright friends, this is it, this were the ten questions and I hope you enjoyed it. अगर कोई सजेशन हो current affairs से रिलेटेड तो कमेंट सेक्शन में जरूर पोस्ट कीजिएगा, ठीक है। एंड बाकी की प्लेलिस्ट आपके स्क्रीन के ऊपर हैं वो आप देखिए, एंड चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Uh, that is very important source of encouragement for me, and I'll see you in the next lecture. Till then, all the best and bye bye.